नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. सबसे पहले आप सब लोगों को मेरी ओर से आप लोगों को भी बधाई, आपका आभार, आपका शुक्रिया, आपका धन्यवाद कि मेरे चैनल के सब्सक्राइबर्स की संख्या पाँच लाख के पार हो गई कल रात में। और जितनी जल्दी उम्मीद थी उससे थोड़ा देर में हुआ, लेकिन पाँच लाख की संख्या पहुंच गई। ये आपके सहयोग, ये आपके समर्थन के बिना नहीं हो सकता था। लेकिन आपसे एक और अनुरोध है कि पाँच लाख सब्सक्राइबर तो ज़रूर हैं, लेकिन उस अनुपात में देखने वालों की संख्या कम है। तो अगर आप मदद कर सकें, कोशिश कर सकें कि आपके मित्र, आपके जानने वाले और लोग भी चैनल देखें और उसके आधार पर तय करें कि आगे देखना है या नहीं। और चैनल के की गुणवत्ता के बारे में जिस तरह से आप फीडबैक देते रहते हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये सिलसिला बना रहेगा। अब आते हैं आज की खबर पर। महाराष्ट्र की राजनीति में फिर कुछ खदबदाहट हो रही है और महाराष्ट्र के की राजनीति के चाणक्य और देश के नंबर एक पलटू राम sharadpawar फिर हरकत में है। क्या करेंगे किसी को मालूम नहीं, लेकिन उनके सामने विकल्प क्या है ये आपके सामने भी स्पष्ट होगा, थोड़ा मैं भी स्पष्ट कर देता हूँ। उनकी पार्टी जा चुकी है, ajitpawar उनके भतीजे उनसे पार्टी उनकी नाक के नीचे से छीन कर ले गए, वो कुछ कर नहीं पाए। शुरू में दो चार छः दिन दस दिन जो है बड़ी बहादुरी दिखाई उन्होंने, दो दो पब्लिक मीटिंग कर दी और उस पब्लिक मीटिंग में कांग्रेस का बड़ा योगदान रहा और उसके जरिए बताने की कोशिश की कि मैं फिर से पार्टी खड़ा कर सकता हूँ, मैं अभी अभी जो है बूढ़ा हो गया हूँ लेकिन जो है रिटायर नहीं हुआ। तमाम तरह की बातें। उनकी बेटी सुप्रिया सुले ने कहा कि अमिताभ बच्चन की उम्र इतनी हो गई है, रतन टाटा की इतनी हो गई है, हालांकि उन सब का कोई कोई मतलब नहीं है sharadpawar की स्थिति से। sharadpawar के समय, इस समय अगर आप sharadpawar की जगह हों तो आपके मन में क्या होगा, सबसे बड़ा मुद्दा क्या होगा, प्राथमिकता क्या होगी? वही sharadpawar के सामने है। sharadpawar चाहते हैं उनकी बेटी सुप्रिया सुले राजनीतिक रूप से स्थापित हों। इसी के लिए उन्होंने पार्टी, पार्टी में इतना नाटक किया, उसके बाद पार्टी की विरासत सौंप दी बेटी को, लेकिन पार्टी ही नहीं रही तो विरासत कहाँ से रह गई। अब हालत ये है कि अगर ये स्थिति बनी रही तो ajitpawar का जो असर है पश्चिमी महाराष्ट्र में और मराठा समुदाय में, उसको देखते हुए बारामती जो sharadpawar का गढ़ है, घर है, वहाँ भी sharadpawar के लिए कठिनाई है और उनकी बेटी सुप्रिया सुले जो अभी बारामती से लोकसभा की सदस्य हैं, वो लोकसभा का चुनाव नहीं जीत पाएंगी, ये पक्का मानकर चलिए। अगर, अगर महाराष्ट्र की सरकार का ये जो तीन पार्टियों का गठबंधन है उनके खिलाफ उम्मीदवार उतारता है तो उनकी हार तय है। तो sharadpawar के लिए ये बात बर्दाश्त करना ज़रा मुश्किल हो रहा है, या कहें इसको पचाना मुश्किल हो रहा है कि कहाँ तो हम सब कुछ सौंप रहे थे बेटी को, कहाँ एक लोकसभा सीट के लाले पड़ रहे हैं। तो उनके सामने उन विकल्प बहुत ज़्यादा नहीं है। जो वर्तमान परिस्थिति है उस पे उस उनके सामने कहीं और जाने का विकल्प खुला ही नहीं है, सब बंद हो चुका है। एक ही रास्ता है, भतीजे के सामने आत्मसमर्पण कर दे। उससे अच्छा हो कि भारतीय जनता पार्टी के सामने आत्मसमर्पण कर दे, थोड़ी शायद इज्जत बच जाए, शायद कोई फेस सेविंग मिल जाए। वो चाहते हैं कि उनकी बेटी को केंद्र में मंत्री बना दिया जाए, इसके बदले में वो इस सरकार को समर्थन करने को तैयार हो जाएंगे। ऐसी चर्चा इन दिनों काफ़ी है। इस चर्चा को हवा दे रहे हैं sharadpawar के करीबी लोग कि दोनों फैक्शन एक होने वाले हैं, बंटवारा नहीं होगा, साथ रहेंगे, मिलकर जो है भाजपा का समर्थन करेंगे, सरकार में शामिल होंगे, sharadpawar का समर्थन मिलेगा एनडीए को, यानी इंडिया जो नया गठबंधन बना है उसमें टूट का रास्ता तैयार हो रहा है। sharadpawar उससे निकल सकते हैं। आपको मालूम ही है कि 17-18 जुलाई को जो बैठक हुई थी उसमें बेंगलुरु में, उसमें 17 तारीख को sharadpawar नहीं गए थे, 18 को गए थे और 18 को भी उनकी बेटी साथ नहीं गई थी सुप्रिया सुले। क्या ये तैयारी है इंडिया यानी विपक्षी गठबंधन से बाहर निकलने की sharadpawar की? हो सकता है, ये असंभव बात नहीं है। और ये, ये, ये स्थिति जो है ajitpawar के लिए भी कोई बुरी नहीं होगी अगर उनको पार्टी पर कब्जे की लड़ाई नहीं लड़नी पड़ती है। ये सब कुछ निर्भर करेगा कि sharadpawar का अगला कदम क्या है। जो स्पीकर के यहाँ उन्होंने अर्जी दी है, 9 विधायकों जो मंत्री बने हैं उन विधायकों की सदस्यता रद्द करने की, वो अर्जी वापस लेते हैं या नहीं। अगर वो अर्जी वापस लेते हैं तो समझ लीजिए समझौता हो गया, तो समझ लीजिए sharadpawar एनडीए में आ गए। अब, अब सवाल ये है कि एक, एक और सज्जन है महाराष्ट्र की राजनीति में जिनका नाम है पृथ्वीराज चौहान। आजकल वो उन्होंने ज्योतिषी का चोला पहन लिया है। जब से एनसीपी टूटी है तब से वो लगातार बोल रहे हैं कि 10 अगस्त तक जो है eknathshinde मुख्यमंत्री पद से हट जाएंगे। अब उनकी नई भविष्य, भविष्यवाणी है कि ajitpawar मुख्यमंत्री बनेंगे। क्या कैलकुलेशन है उनका वो वही जाने, लेकिन 10 तारीख जो 10 अगस्त की बात कर रहे हैं उनका सारा कैलकुलेशन इस बात पर निर्भर है कि 10 अगस्त को मियाद पूरी हो रही है जो suprem court ने स्पीकर को दी थी कि इस समय तक फैसला जो है शिंदे गुट के जो 15 विधायक हैं उनकी अयोग्यता के बारे में हो जाना चाहिए। पहली बात तो विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने इस स्थिति को स्पष्ट कर दिया। उन्होंने कहा, suprem court ने मुझे ऐसा कोई निर्देश नहीं दिया है और कोई भी अदालत किसी भी स्पीकर को ये निर्देश नहीं दे सकती कि कितने समय में फैसला करे। इस, इसलिए suprem court ने जो कहा है सो सिर्फ इतना कि जल्दी से जल्दी फैसला होना चाहिए। अब ये स्पीकर के ऊपर है कि वो कब तक और किस तरह से फैसला लेते हैं। तो पृथ्वीराज चौहान का जो ये 10 अगस्त का शगुफा है वो उसमें तो कोई दम नज़र आता नहीं है। लेकिन जो मामला चल रहा है eknathshinde और उनके 40 विधायकों का, तो 40 विधायक जो eknathshinde के हैं, उसके अलावा जो 16 विधायक उद्धव ठाकरे के साथ हैं, इन सबको नोटिस जा चुका है। अभी स्पीकर इस बात का फैसला नहीं कर रहे कि कौन योग्य होगा कौन अयोग्य होगा, यानी 15 विधायकों की अयोग्यता पर फैसला नहीं कर रहे। उन्होंने सबको नोटिस दिया, सबके जवाब आ गए हैं और उनका अध्ययन हो रहा है। इसके बाद अगला कदम उठेगा जब चुनाव आयोग दोनों पक्षों के जो पार्टी संविधान की मूल प्रति है वो स्पीकर के पास भेजेंगे। उसको अध्ययन करने के बाद स्पीकर इस बात का फैसला करेंगे और इस बात का फैसला करने से पहले दोनों नेताओं को बुलाकर, यानी eknathshinde और उद्धव ठाकरे से बात करके कि जून और जुलाई 2022 में किस गुट का संविधान लागू था। जिस गुट का संविधान लागू था उसी गुट को चीफ व्हिप यानी मुख्य सचेतक नियुक्त करने का अधिकार होगा। जिस गुट को मुख्य सचेतक नियुक्त करने का अधिकार होगा उसी का व्हिप चलेगा। अगर स्पीकर इस फैसले पर पहुंचते हैं कि उस समय eknathshinde गुट का संविधान लागू था और उनको, उनकी पार्टी को यह अधिकार था कि मुख्य सचेतक नियुक्त करें, तो उनके मुख्य सचेतक का ही व्हिप माना जाएगा। फिर उद्धव ठाकरे का जो इन 15 सदस्यों की अयोग्यता का मुद्दा है वो खत्म हो जाएगा। तो ये इसमें अभी समय लगने वाला है। और मान लीजिए, मैं कहता हूँ मान लीजिए तर्क के लिए कि स्पीकर इस नतीजे पे पहुँचते हैं कि इनकी सदस्यता रद्द कर दी जाए, 15 ही नहीं 40 की रद्द कर दी जाए, मान लीजिए ये फैसला सुनाते हैं स्पीकर, फिर क्या होगा? ये 40 के 40 अदालत जाएंगे, वहाँ से स्टे मिल जाएगा कि जब तक अदालत का फैसला नहीं आता तब तक स्पीकर का फैसला लागू नहीं होगा। तो उनकी, उनकी सदस्यता तब तक बची रहेगी जब तक अदालत से इस मुद्दे पर फैसला नहीं हो जाता। तो ये, ये जो ए, एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चलाई जा रही है कि शिंदे गुट के लोग अयोग्य हो जाएंगे, उनको सरकार से बाहर जाना पड़ेगा, फिर सरकार का पुनर्गठन होगा और उसमें ajitpawar मुख्यमंत्री बन जाएंगे। यानी बीजेपी क्या करेगी? बीजेपी डफली बजाएगी।
बीजेपी के पास तो कोई काम है नहीं। 105 सदस्यों वाली पार्टी जिसके पास 14-15 और विधायकों का समर्थन हासिल है, वो वो कुछ नहीं करेगी। और जो 40 सदस्य दावा कर रहे हैं अजीत पवार के गुट 40 सदस्य लेकर आए हैं, वो तय करेंगे कि मुख्यमंत्री कौन होगा और वही मुख्यमंत्री बन जाएंगे। ये सब ए, एक कॉन्स्पिरेसी, एक षड्यंत्र के तहत ये सब चलाया जा रहा है। ये एक माहौल बनाने की कोशिश हो रही है। मान लीजिए कि अगर शिंदे गुट सरकार से बाहर हो जाता है तो क्यों एनसीपी का मुख्यमंत्री बनेगा, क्यों ajitpawar मुख्यमंत्री बनेंगे, क्यों देवेंद्र फडणवीस नहीं बनेंगे, क्यों बीजेपी का मुख्यमंत्री नहीं बनेगा? अब आप देखिए किस तरह की छोटी-छोटी बातों को जोड़कर इस थ्योरी को सही साबित करने की कोशिश हो रही। पिछले दिनों eknathshinde अपने पूरे परिवार के साथ दिल्ली आए थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र modi से मिले, बहुत अच्छी मुलाकात हुई। अब कहा यह जा रहा है कि ये उनकी, उनका, उनकी फेयरवेल पार्टी थी, कि विदाई समारोह था, उन, उनकी विदाई होने वाली है इस सरकार से। तो इन सारी अफवाहों को विराम देते हुए देवेंद्र फडणवीस ने बाकायदा बयान देकर कहा कि eknathshinde मुख्यमंत्री हैं और मुख्यमंत्री बने रहेंगे। तीनों घटकों के नेताओं ने बैठकर, यानी देवेंद्र फडणवीस, eknathshinde और ajitpawar, ये तय किया था कि ये अरेंजमेंट बदला नहीं जाएगा, यही अरेंजमेंट रहेगा, यानी eknathshinde ही मुख्यमंत्री बने रहेंगे। और उन्होंने कहा कि इस गठबंधन की सबसे बड़ी पार्टी का नेता होने के नाते मैं ये आश्वासन दे रहा हूं कि ये, ये इसमें कोई बदलाव नहीं होने वाला है। लेकिन बात फिर घूम फिर कर आती है sharadpawar पर। sharadpawar का क्या होगा? मुझे लगता है sharadpawar इतनी बुरी हालत में इससे पहले कभी नहीं थे। आप देखिए कि बेंगलुरु की बैठक हो गई, उसके बाद काफ़ी समय बीत गया, लगभग एक हफ्ते से ज़्यादा समय बीत गया। आपने sharadpawar का कोई बयान सुना क्या? कहा जा रहा है कि ये भी, ये भी अफवाह उड़ाई जा रही है कि sharadpawar ने एक कमेटी बनाई है जिसमें ajitpawar हैं, प्रफुल्ल पटेल हैं, सुप्रिया सुले हैं और उसके अलावा जयंत पाटिल हैं। ये चारों लोग मिलकर बीजेपी से बात करेंगे कि कैसे sharadpawar को भी साथ लाया जा सकता है, कैसे पूरी एनसीपी साथ आ सकती है। sharadpawar अब टर्म्स डिक्टेट करने की हालत में नहीं है। उनको अर्जी लगानी, अगर आना है एनडीए में तो अर्जी लगानी पड़ेगी बीजेपी के सामने, और बीजेपी पर निर्भर करता है कि वो उसको स्वीकार करती है या नहीं। बीजेपी क्यों sharadpawar को फिर से संजीवनी देना चाहेगी, ये एक सवाल होगा।
बीजेपी अगर ऐसा करती है, sharadpawar को भी लाती है, तो ajitpawar का फैक्शन और ताकतवर होगा इस गठबंधन में। क्या बीजेपी ऐसा चाहती है ajitpawar का फैक्शन ज़्यादा पावरफुल हो जाए, ज़्यादा शक्तिशाली हो जाए? क्योंकि तब तिरपन विधायक हो जाएंगे उनके, अगर साथ आ जाते हैं। eknathshinde गुट के चालीस ही विधायक हैं, eknathshinde की पार्टी दूसरे नंबर से तीसरे नंबर की पार्टी बन जाएगी। अभी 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 eknathshinde और ajitpawar लगभग बराबरी की स्थिति में हैं, अगर ajitpawar का दावा सही है कि उनके पास चालीस विधायक हैं। हालांकि उन्हें पार्टी तोड़ने के लिए छत्तीस चाहिए, पार्टी पर कब्जा करने के लिए भी बहुमत का साथ चाहिए। इसलिए महाराष्ट्र में इस समय षड्यंत्र का दौर चल रहा है। अब सवाल उठता है कि पृथ्वीराज चव्हाण को क्या समस्या है, वो बार-बार दस अगस्त की तारीख लेकर क्यों आ रहे हैं, क्यों कह रहे हैं कि ajitpawar जो है मुख्यमंत्री बन सकते हैं या बनेंगे? उनका कहना है बने, बन सकते नहीं, कहते हैं बनेंगे, दस तारीख को बन जाएंगे। दरअसल वो ज़्यादा डरे हुए हैं अपनी पार्टी में टूट को लेकर। उनको डर है कि अगर इस सरकार के स्थायित्व का संदेश जाता है तो कांग्रेस पार्टी टूट जाएगी, ये तय बात है। तो उस कांग्रेस पार्टी की टूट को बचाना है तो लगातार इस तरह की अफवाहें, इस तरह की, की चर्चा बनी रहनी चाहिए। ये सरकार स्थिर नहीं है, इसमें अंदरूनी झगड़े हैं। कभी कभी देवेंद्र फडणवीस और जो है eknathshinde के बीच झगड़ा बताया जाता है, कभी ajitpawar और शिंदे गुट के बीच में मनमुटाव की बात की जाती है, कभी जो है बीजेपी और एनसीपी के बीच में तनाव की बात की जाती है। तो इस तरह की तमाम तरह की खबरें बनाई जाती हैं, गढ़ी जाती हैं, उनको चलाया जाता है और उसका नैरेटिव बनाने की कोशिश होती है, लेकिन वो ज़्यादा समय चल नहीं पाती। और इसमें, इसमें बीच-बीच में जो है आग में घी डालने की कोशिश संजय राउत भी करते रहते हैं। उनके पास अब कोई काम बचा नहीं है ज़्यादा। उनकी पार्टी की जो हालत है उसमें अभी पार्टी के लोग कई तरह के भ्रष्टाचार में और फंसने वाले हैं, उनकी मुश्किल और बढ़ने वाली है और उनके पास कोई ठिकाना नहीं है कि जहां जा सकें। तो इसलिए महाराष्ट्र में ये अफवाहों का दौर, ये षड्यंत्र का दौर अभी कुछ समय तक और चलता रहेगा, जब तक एनसीपी का फैसला नहीं हो जाता, जब तक ये तय नहीं हो जाता कि एनसीपी पूरी तरह से ajitpawar की हो गई या नहीं, या एनसीपी के दोनों धड़े मिल रहे हैं या नहीं। इस पर जब तक स्पष्टता नहीं आती, जब तक अंतिम फैसला नहीं हो जाता, तब तक ये अफवाहें, ये खबरें, ये षड्यंत्र की कोशिशें, ये सब चलती रहेंगी। तो इंतज़ार कीजिए, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है, जल्दी ही इस बारे में फैसला होने वाला है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।